सबसे बड़ी परेशानी ये कि जो लोग कहते हैं कि गोदी मिडिया, जो ये टीवी चैनल्स पे इंटरव्यू वगैरह होते हैं, मुझे भी ये बात नजर आती है कि कहीं ना कहीं ये सब बीजेपी पार्टी द्वारा मतलब खरीदे हुए चैनल है, क्योंकि एक ने भी लद्दाख के मुद्दे की बात ही नहीं करी। अब फैसला आपको करना है कि आपको कम बेईमान वाली पार्टी को सपोर्ट करना है या ज्यादा बेईमान वाली पार्टी को सपोर्ट जो आज तक आप करते आए थे उसे ही दोबारा करना है। ईमानदार यहाँ कोई नहीं है, चाहे वो बीजेपी पार्टी हो चाहे कांग्रेस पार्टी हो। हमारे चैनल में बहुत सारे दर्शक ऐसे हैं जिन्हें ये तकलीफ रहती है कि राहुल जी आप तो मोदी भक्त हैं, बीजेपी सपोर्टर हैं, गोदी मीडिया वाली बातें करते हैं अपने चैनल पर। तो भाई आज आपकी ये धारणा पूरी तरह से दूर हो जाएगी। आज जिन दो टॉपिक्स पर मैं बात करने वाला हूं, आप कह सकते हैं कि बीजेपी और MODI JI की ये वीडियो बिल्कुल विरोध में जाने वाला है। मैं बिल्कुल भी उनके समर्थन की बात नहीं करूंगा, क्योंकि मेरे नजरिए से उन्होंने इस दोनों टॉपिक पर कोई भी अच्छा काम नहीं किया है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं लद्दाख की। आपको पता है 21 दिन पूरे हो चुके हैं और जो वांगचुक जी हैं, जिन पर एक थ्री इडियट्स फिल्म भी बनी थी, रैंचो का रोल प्ले किया था आमिर खान ने, और उन्होंने बहुत अच्छे अच्छे काम किए हैं, मतलब सोशल सर्विस वो करते रहते हैं, आर्मी के लिए भी उन्होंने बेस कैंप तैयार किए थे वहां पर, तो मतलब काफ़ी एक अच्छे इंसान है और उन्हें 21 दिन अनशन पर रहना पड़ा। वो अच्छी बात यह कि चलो उनका अनशन अब टूट गया, अब पता चल रहा है कि वहां पर महिलाएं भी अनशन करेगी। तो मेरे हिसाब से जो लद्दाख का मुद्दा है ये MODI JI और अमित शाह को मिलकर रिजोल्व कर देना चाहिए, इतना टाइम नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि देखिए इससे मैं मानता हूं चुनाव पे बहुत ज्यादा असर नहीं पड़ेगा, क्योंकि शायद उन्हें लग रहा होगा कि लद्दाख की तो इतनी वोट मैटर ही नहीं करती, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए कि अगर कहीं की जनसंख्या मैटर ना करे या वहां के वोट परसेंटेज से आपके लोकसभा चुनाव पर फर्क ना पड़े तो इसका मतलब ये नहीं कि आप उन्हें दरकिनार कर दें या उन्हें हाशिए पर लाकर खड़ा कर दें। तो ये चीज मेरे नजरिए से पूरी तरह गलत है और ऐसा नहीं होना चाहिए। और लद्दाख के लोगों की भी जो डिमांड है, आप लोगों में से बहुत सारे लोगों को तो वैसे पता होगा, जिन लोगों को नहीं पता मैं संक्षिप्त में बता दूं कि वो लोग यही डिमांड कर रहे हैं। आप जानते हैं देखो लद्दाख कश्मीर की तरह मतलब बहुत हरा भरा नहीं है, वहां पर आप जानते हैं पहाड़ हैं और बहुत ज़्यादा मतलब रेगिस्तान वाली आपको फीलिंग आएगी, मतलब डेवलपमेंट के लिए कुछ ज़्यादा है नहीं वहाँ पे। तो वहाँ के लोगों की डिमांड यही है कि जिस तरह से आप कश्मीर को प्रायोरिटी पर लेकर चल रहे हैं, वहाँ पर इतनी ज़्यादा डेवलपमेंट हो रही है, उसी तरह से लद्दाख में भी डेवलपमेंट हो, लेकिन वो उस सीमा में डेवलपमेंट हो कि जिससे हमारी प्रकृति पर कोई फर्क ना पड़े, यानी कि जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं वो भी बरकरार रहें और डेवलपमेंट के नाम पर यह ना हो कि वहां पर बड़ी बड़ी इमारतें खड़ी कर दी जाएं और उससे बाद में हमें किसी भी प्राकृतिक आपदा का सामना करना पड़े। इसके साथ साथ वो लोग ये भी चाहते हैं कि विधानसभा में भी हमारे कैंडिडेट होने चाहिए, राज्यसभा में भी हमारा कम से कम एक कैंडिडेट तो होना चाहिए जो हमारी आवाज़ आप लोगों तक पहुंचा सके। और मुझे इसमें कुछ भी गलत नहीं नजर आता। मेरे हिसाब से MODI JI को इस बात को संज्ञान में लेना चाहिए और उनकी बातों को मानना चाहिए। और इससे भी बढ़कर मैं बात यह कहता हूं, अगर उन्हें कुछ भी इसमें गलत नजर आता है तो देखो चुप रहने से क्या होता है ना, बहुत सारी बातें गलत मान ली जाती हैं। हो सकता है कि इसके अंदर कुछ ऐसी बातें हों जो नहीं मानने वाली हों, तो एटलीस्ट MODI JI को या अमित शाह को इंटरव्यू में इस बात को क्लियर करना चाहिए। सबसे बड़ी परेशानी ये कि जो लोग कहते हैं कि गोदी मीडिया, जो ये टीवी चैनल्स पे इंटरव्यू वगैरह होते हैं, मुझे भी ये बात नजर आती है कि कहीं ना कहीं ये सब बीजेपी पार्टी द्वारा मतलब खरीदे हुए चैनल है, क्योंकि एक ने भी लद्दाख के मुद्दे की बात ही नहीं करी। सब कश्मीर की बात कर रहे हैं, Electoral Bond की बात कर रहे हैं, जिसके बारे में मैं अभी आगे बात करूंगा, लेकिन कोई भी मैंने देखा पत्रकार ढंग का सवाल करता ही नहीं है। जब भी अमित शाह से, योगी आदित्यनाथ से या MODI JI से भी कभी भेंट हो तो उनसे कोई ऐसे ढंग के सवाल करे जो जनता जानना चाहती है, सुनना चाहती है, उसके बारे में बात ही नहीं करते। तो ये मुझे थोड़ा सा बुरा लगता है और मुझे लगता है कि शायद ये सारी चीज़ें जो होती हैं पहले से प्री प्लान होती होंगी या उन्हें कहा जाता होगा कि आप इस मुद्दे पर सवाल हमसे ना करो।
लेकिन मैं अमित शाह जी से, MODI JI से, मैं उनका पूरी तरह से समर्थक हूं। मैं अभी फिर भी ये बात कहूंगा, लेकिन फिर भी पूरा देश जानना चाहता है कि आप लद्दाख के मुद्दे पर क्यों चुप हैं, क्यों आपकी वजह से एक इंसान को वहां पर अनशन करना पड़ रहा है, वहां की महिलाएं परेशान हो रही हैं, वहां के लोगों की आप डिमांड क्यों नहीं मानते। और अगर आपको लगता है कि वो डिमांड मानने लायक नहीं है तो आपको उस पर भी अपनी पूरी सफाई देनी चाहिए और बताना चाहिए कि क्या कारण है आखिर जिस वजह से ये डिमांड मानने लायक नहीं है। अब आते हैं दोस्तों अपने दूसरे मुद्दे पर, Electoral Bond. बहुत सारे लोगों को जानकारी शायद ना हो इस बारे में, मैं आप लोगों को पहले ही बता दूं कि जब से हमारा देश आजाद हुआ है 1947 से, तब से ही देश में लगातार आप देख रहे हैं कि चुनाव हर साल कोई ना कहीं कहीं ना कहीं आपको चुनाव देखने को मिलेगा ही मिलेगा। मतलब चुनाव हमारे देश में एक ऐसी चीज है जैसे आप त्योहार की तरह कह सकते हैं, जैसे होता है ना कि तीन सौ पैंसठ दिन में आज भी कोई ना कोई त्योहार होगा ही, चाहे कोई भी त्योहार हो, चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो, होली दिवाली जितना बड़ा ना हो, लेकिन फिर भी हमारे चुनाव भी ऐसे ही हैं। तो साल भर में हमारे चुनाव कहीं छोटे राज्य के चलते हैं, कहीं लोकसभा के, कहीं राज्यसभा के, मतलब कहीं ना कहीं आपको ये चुनाव देखने को मिलते ही रहेंगे। तो इनसे दिक्कत सबसे बड़ी क्या होती है, एक तो जनता परेशान होती है, वो अपना काम धंधे में पूरी तरह से दिमाग नहीं लगा पाती। कहीं ना कहीं जब चुनाव होते हैं तो उससे आप जानते हैं व्यापार भी बहुत इफेक्ट होता है। और सबसे बढ़कर बात यह कि देखो कोई भी चुनाव होगा, कोई भी रैली होगी, तो उसमें पैसा कितना खर्च होता है जो आप और हम कल्पना भी नहीं कर सकते, इतना पैसा खर्च होता है। अगर कोई काफिला निकल रहा है, यहां पर लोग नारेबाजी भी करते हैं, मैं कहता हूं एक निगम पार्षद का भी चुनाव होता है ना भाई, तो आप यकीन जानिए उसमें भी लाखों करोड़ों रुपए खर्च हो जाते हैं, हमें नहीं पता चलता। मतलब लाखों की तो बात ही छोड़ दीजिए, अब तो लाखों ऐसे हो गए जैसे करोड़ों रुपए हो, तो करोड़ों रुपए उस चुनाव में भी खर्च हो जाते हैं। तो ये तो इतने बड़े बड़े चुनाव हैं, अब तो प्रधानमंत्री जी का चुनाव होने वाला है जिसमें हम चुनाव करेंगे कि हमारे देश का प्रधानमंत्री कौन होगा। तो आप ये देखिए कि ये चुनाव तो कितने बड़े लेवल पर, तो इसमें तो कितने हजारों करोड़ रुपए खपत होती होगी, और वही हजारों करोड़ रुपए अगर हमारी डेवलपमेंट पर लगे तो उससे देश का कितना विकास हो। तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो मुझे लगती है कि एक तो देश में ये नहीं होना चाहिए कि जो बार बार चुनाव होते हैं, ये पॉलिसी पूरी तरह से मतलब खत्म होनी चाहिए। और इस पर मैं कहना चाहूंगा, साधुवाद देना चाहूंगा अमित शाह जी का। अमित शाह जी राष्ट्रपति जी के साथ मिलकर इस पर काम कर भी रहे हैं और शायद इस बार जैसे तीसरा टर्म MODI JI का शुरू होगा तो उसके बाद ये पॉलिसी लागू कर भी देंगे कि वन इलेक्शन वन पॉलिसी होगी, यानी कि पांच साल में सिर्फ आपको एक ही चुनाव देखने को मिलेगा। और ये देश के लिए बहुत अच्छी बात है। भले ही बहुत सारे पॉलिटिशियन इस बात का समर्थन ना करें, लेकिन ये हमारे देश के लिए इसलिए जरूरी है क्योंकि हम लोगों का जो टैक्स का पैसा है वही ये नेता अपने चुनाव में खर्च करते हैं। देखो ये अपनी कोई जेब से तो पैसा ला नहीं रहे हैं कहीं से, ना ये लोग इतने कोई अमीर होते हैं, बल्कि नेता बनने के बाद कोई गरीब आदमी अमीर बन जाए वो एक अलग बात है, और ऐसा होता भी आया है। तो ये जितने भी नेता होते हैं, चाहे वो बीजेपी पार्टी के चाहे कांग्रेस पार्टी के, ये सब जनता के पैसों पर ही ऐश करते हैं, इनके पास अपनी खुद की पूंजी कुछ नहीं होती। अब सवाल आता है Electoral Bond. तो देखो यार, इससे पहले जैसे मैंने आपको बताया 1947 से जब से देश आजाद हुआ है और कांग्रेस का मेन रूल रहा है देश पर, तो हमेशा चंदा दिया ही जाता है पार्टियों को, चंदा के नाम पर यानी कि वही फंड दिया जाता है। अब कहा तो ये जाता है कि जनता के पैसे नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं देखो जो अमीर आदमी भी है, देखो सारा गेम अगर आप समझोगे, मैं अडानी अंबानी जी की बात करूं, किसी भी बड़े उद्योगपति की बात करूं, तो वो पैसा किससे कमा रहा है? हम लोगों से कमा रहा है, और वही पैसा कमाकर फिर इन लोगों को दे रहा है। और अगर व्यापारी कोई नेता को पैसा दे रहा है तो व्यापारी तो व्यापारी है, तो नेता को वो फ्री में तो पैसा देगा नहीं, तो उसके बदले वो कुछ फेवर भी मांगता है और फेवर में बनते हैं उसके लिए रूल, यानी कि देश में कुछ कानून ऐसे बनाए जाते हैं जिससे उस उद्योगपति का, उस व्यापारी का बहुत बड़ा फायदा हो। और अल्टीमेटली इसमें जो पिसती है वो पिसती है आम जनता।
क्योंकि देखो, अगर आज कोई चीज़ दस रुपए की मिल रही है और आपको वो चीज़ खरीदनी खरीदनी है, आपको पता वो हमारी बेसिक नीड है, लग्जरी आइटम नहीं है। कल को वो चीज़ पंद्रह की हो जाए, चाहे बीस की हो जाए, चाहे आप उधार मांग कर लाएं, चाहे अपना पेट काट कर लाएं, आपको वो चीज़ लेनी ही पड़ेगी, अपने लिए ज़रूरी है क्योंकि आपके लिए वो। नाइनटीन फोर्टी सेवन से और दो हज़ार उन्नीस तक होता क्या था, सभी पार्टियों को चंदा दिया जाता था। अब वो चंदा जो देता था ना तो उसका नाम कभी रिवील होता था, जो वो चंदा कहां से आ रहा है, कितना आ रहा है। अगर आप चाहो तो एक करोड़ रुपए भी हाथ में हिलाते हुए किसी भी कांग्रेस पार्टी या बीजेपी पार्टी के ऑफिस में ले जाओ, कोई आपसे नहीं पूछेगा ये आप पैसा कहां से लाए। वो चंदा के नाम पर आप कुछ भी उन्हें डोनेशन दे सकते थे। लेकिन जब दो हज़ार उन्नीस में अरुण जेटली जी जीवित थे, तब उन्होंने ये Electoral Bond का एक बहुत अच्छा नियम बनाया कि जो भी पैसा दिया या लिया जाएगा उसका लेन देन कैश में नहीं होगा, क्योंकि कैश का कोई आपको पता है कि कोई ट्रेसिंग नहीं होती कैश की। यानी कि कोई भी किसी भी पार्टी को चंदा देना चाहता है, चाहे वो एक रुपए का हो चाहे एक करोड़ का हो, वो उसे अपने बैंक के माध्यम से देना पड़ेगा। हाँ, उसकी आइडेंटिटी यहां पर रिवील नहीं की जाएगी, वो आइडेंटिटी रहेगी सिर्फ उसके पास, बैंक के पास रहेगी आइडेंटिटी, या कल को अगर सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर करता है जैसे अभी किया है, तब ये आइडेंटिटी पब्लिकली रिवील कर दी जाएगी। और ये आइडेंटिटी रिवील करने की जरूरत भी क्यों पड़ी, उसका कारण ही सबसे बड़ा ये है क्योंकि यहां पर सबसे ज्यादा जो चंदा दिया गया वो बीजेपी पार्टी को दिया गया। सुनने में आया कि लगभग बीस हजार करोड़ रुपए का ये पूरा मामला है, कोई बारह हजार करोड़ बताता है, कोई पंद्रह बताता है, जितने मुंह उतनी बातें, लेकिन फिर भी हम मोटा मोटी चलिए लगा लेते हैं कि बीस हजार करोड़ का मामला है, जिसमें बारह हजार करोड़ मिले हैं बीजेपी पार्टी को और बाकी आठ हजार करोड़ रुपए में सारी पार्टी है, कांग्रेस भी, बसपा भी, समाजवादी पार्टी भी, और भी जितनी भी छोटी छोटी पार्टी हर मतलब राज्य में हर शहर में बनी हुई है, उन सभी को कुल मिलाकर इतना चंदा मिला है। अब लोगों को दिक्कत यह है कि भाई बारह हजार करोड़ रुपए सिर्फ बीजेपी पार्टी को ही क्यों मिले। देखो, यहां पर मैं बीजेपी पार्टी का समर्थन नहीं कर रहा हूं, लेकिन आप बीजेपी पार्टी से पहले जब कांग्रेस पार्टी केंद्र में थी तब सबसे ज्यादा चंदा भी उस पार्टी को मिलता था। और ये जितने भी व्यापारी और उद्योगपति हैं, ऐसा नहीं कि उनसे एक्सटॉर्शन करा के उन्हें डरा धमका कर ये पैसा लिया जाता है, वो खुद भी अपनी स्वेच्छा से उसी पार्टी को पैसा देना चाहते हैं जो कहीं ना कहीं उनके फेवर में नियम ला सके। मान के चलो अगर बारह हजार करोड़ रुपए आज बीजेपी पार्टी को मिले और ये केंद्र में नहीं होती, तो क्या आपको लगता है कि ये किसी भी तरह से धमकी देकर उनसे पैसे ले सकती थी या किसी भी तरह से उन्हें लालच देकर ले सकती थी? क्योंकि इनके हाथ में पावर ही नहीं होती कि ये उसके लिए कोई रूल बना सके या उसके फेवर में कोई काम कर सके। तो आप सीधी सीधी बात ये समझिए, यहाँ पे एक्सटॉर्शन की बात नहीं है, यहाँ पर सीधी सीधी बात क्या है कि जो भी पार्टी केंद्र में होगी, लोगों का या जितने भी उद्योगपति हैं, व्यापारी हैं, सबको ये लगता है कि अगर आज हम इससे बनाकर चलेंगे, आज हम इसे चंदा देंगे, तो कल को ये कहीं ना कहीं हमारी कोई ना कोई हेल्प कर देगा या कल को हमारे पे कोई कानूनी शिकंजा कसेगा तो हम थोड़ी इसकी हेल्प या इसका फेवर ले सकते हैं। लेकिन कांग्रेस पार्टी को या अन्य पार्टी को चंदा देने से किसी का भी कोई फायदा ज्यादा नहीं है। थोड़ा बहुत फायदा हो सकता है कि चलो छत्तीसगढ़ में उनकी सरकार है तो छत्तीसगढ़ के किसी उद्योगपति ने, व्यापारी ने चंदा कांग्रेस पार्टी को दे दिया कि चलो यहाँ तो छत्तीसगढ़ में कांग्रेस हमारी हेल्प कर देगी। लेकिन आप इस बात को समझे कि कोई भी व्यक्ति जो चंदा देता है वो देश के लिए चंदा नहीं देता, वो पार्टी के लिए चंदा देता है, अपने फायदे के लिए चंदा देता है। तो अगर बीजेपी को बारह हजार करोड़ रुपए मिले हैं और आठ हजार करोड़ सभी पार्टी को मिले हैं, तो वो इसलिए मिले हैं क्योंकि बीजेपी पार्टी दो बार से बहुमत से जीतती आ रही है, उसके अलावा और दूसरा कोई भी कारण नहीं है। तो जो लोग कह रहे हैं कि ईडी का, सीबीआई का शिकंजा दिखाकर उन्हें डरा धमकाकर पैसा लिया जा रहा है, तो मुझे ऐसा लगता है बिल्कुल बीजेपी पार्टी ये काम कर सकती है, वो कोई दूध के धुले नहीं है, लेकिन फिर भी उन्हें इस चीज को करने की जरूरत ही नहीं है यार। जब सीधी उंगली से घी निकल रहा है तो वो उंगली टेढ़ी क्यों करेंगे?
ऑलरेडी मतलब आप ये समझो कि आज बीजेपी पार्टी की ये छवि है पूरे देश में, या पूरी एक तरह से कह सकते हैं इतनी अच्छी पकड़ है कि जितने भी बड़े बड़े उद्योगपति हो, चाहे अडानी हो, अंबानी हो, महिंद्रा हो, मतलब कोई भी आप उठाकर देख लो, चाहे टाटा जी हो, सभी से बहुत अच्छी तालमेल है MODI JI की। तो मुझे नहीं लगता कि उन्हें कुछ डराने की, धमकाने की जरूरत पड़ती भी होगी उन लोगों से पैसा लेने में या डोनेशन लेने में। और MODI JI भी व्यापारियों को बहुत सपोर्ट करते हैं। पहले से आपकी तुलना में आप देखेंगे कि एप्पल के मोबाइल तक अब इंडिया में बन रहे हैं, तो ये बहुत बड़ी उपलब्धि है कहीं ना कहीं हमारे देश की। तो मेरा मतलब सिर्फ इसी बात से है कि जो लोगों को ये लगता है कि भाई Electoral Bond में बीजेपी ने बहुत बड़ा घोटाला किया है, या ध्रुव राठी जैसे लोग ऐसी वीडियो को प्रमोट कर रहे हैं अपने चैनल पर और आप लोगों को कहीं ना कहीं कंफ्यूज कर रहे हैं, तो मैं अपने नमोकार चैनल के माध्यम से ध्रुव राठी जैसे लोगों को ये चैलेंज देना चाहता हूं कि अगर उनमें हिम्मत है तो वो 2014 से पहले उन्नीस सौ सैंतालीस से 2014 तक कितनी पार्टी को कितना कितना पांच साल में चंदा दिया गया उसका भी थोड़ा सा हिसाब किताब दे दे, तो हमें क्लियर हो जाएगा कि हाँ यार बीजेपी पार्टी ही सबसे ज्यादा घोटाला करती है या कोई और भी पार्टी करती है। अब देखो घोटाले की तो ये बात है दोस्तों, इस बात को तो मैंने आप लोगों से पहले भी वीडियो में बताया और मैं अभी भी बता रहा हूँ, कोई भी पार्टी दूध की धुली नहीं है, कोई भी पार्टी पूरी तरह से ईमानदार नहीं है, बस फर्क इतना है कि कोई ज्यादा बेईमान है, कोई कम बेईमान है। अब फैसला आपको करना है कि आपको कम बेईमान वाली पार्टी को सपोर्ट करना है या ज्यादा बेईमान वाली पार्टी को सपोर्ट जो आज तक आप करते आए थे उसे ही दोबारा करना है। ईमानदार यहाँ कोई नहीं है, चाहे वो बीजेपी पार्टी हो चाहे कांग्रेस पार्टी हो। अगर आप भी मेरी बात से सहमत हैं तो कृपया कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया अवश्य साझा कीजिए। आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।